नमस्कार आप देख रहें ICB News आज की खास कबरों के साथ मैं उस सोनल आये देखते हैं कबरे विस्तार से आंतर राष्ट्रे हिंदू परिशद और राष्ट्रे बजरंग दल के द्वारा 6 दिसम्बल शौर्य दिन के तहक महारती का आयुजिन के आगया था हिंदूों के आराध्य देव भगवान श्री राम का भव्यम मंदिल के निर्माण हितु कई जगों पर हिंदू की थ्वारा कारे क्रमों का आयुजिन किया जाता है 1950 से नियाइपाली का थ्वारा पे राम मंदिल के निर्माण के लिए कई प्रयास किये जा रहे हैं इस दिशा में व्यापक जन्जागरूती हीतु विश्व हिंदू परिशद और राष्ट्रे बजरम दलद्वारा कई कारेक्रम किये जाते है। ऐसा ही एक कारेक्रम आज 6 दिसंबर शौर्य दिन के तहट बड़ोदा शहर कलेक्टर कचेरी पर आयोजित किया गया था। करेक्टर कचेरी पर आयोजित महारती में आज आंतर राष्ट्रे हिंदू परिशद और राष्ट्रे बजरम दल के कारेकर बड़ी मात्रा में उपस्तित रहे थे। आज 6 दिसंबर बापरी मज्डित तो ढाचो या तोड़ोँ माय तो अने ध्यांकर भगुयरा मंदिर मने तमाम हिंदूओने इच्छा छे। तो आप भरत शरकार्ने अमारी प्राथ्ता ची वेला मंदी के रामंदी मादे कारिगूल आवे हिंदु धर्म के आराध्य देव श्री राम के भव्य मंदीर के नर्माण हेत्तों विश्व हिंदु परिशत बड़ुदा के थवारा विराध धर्मजपा का आयोजन किया गया है जिसके अंतर गत आज पत्रकार परिशत का आयोजन किया गया था सन 1528 से राम जन्म भूमी पर राम मंदिर के लिए निरंतर संगर्श चल रहा है राम जन्म भूमी पर बव्या राम मंदिर बनना यह धार्मिक, सांस्क्रतिक और राष्ट्रिय स्वाभीमान के साथ स्रध्धा का प्रतीक है 1950 से नियाई पाली का भी कई प्रयास कर रही है और प्रदेश मंतरे श्री अशोकरावल आपस्तित रहे थे साथ ही परमपुज्य श्रीद्वार केश्वार केसलाजी महराज और परमपुज्य श्री रजराज कुमारजी और स्वामिनार संप्रदाई के महंत Number श भी को मार्ः द्यष्यन प्रदान किया विश्वे हिंदू परिशत द्वारा गुजरात ने अंदर तेवी स्थानों पर धर्मसभाव थवानी छे आ तेवी स्थानों एक स्थान वड़ोद्रानू 9 डिसेंबर 9 लखी मैदान पर एक जहर धर्मसभानू आयजन थेल हुझे बड़ोद्रानी जन्ताने वहां हवान करूई हुझे राम भक्तों तरीके आप बढ़ा उप्वस्थित रही और आकारेकमना रामनू काम चे आप सोवनू काम चे के हम समझीन आप सो उप्वस्थित रहुझे मारी विननती शे भारत माता कीगे बड़ोदा शेहर के स्वराणजली म्यूजिक अकेडमी से सक्तर ग्रुहिनियों का एक ग्रूप कलश टीवी पर प्रसारीत होते इंडियास गौड टेलेंट नामक तीवी शो में सेमी फाइनल तक पहुंचा है बड़ोदा शेहर के मांचलपूर विस्तार में स्थित स्वराणजली म्यूजिक अकेडमी के एक ग्रूहिनी ग्रूप ने इंडियास गौड टेलेंट में हिस्सा लिया था वहाउन का चुनाव हो गया था अब यह 17 ग्रूहिनी का ग्रूप इंडियास गौड टेलेंट टीवी शो के सेमी फाइनल राउंड में पहुंच चुका है कि हम सब हाउस वाइफ से और आज इस मुकाम पर पहुंच कर हमें बरोडा के लिए गुजरात के लिए बहुत फक्र मैसस हो रहा है कि पचास हजार ओडिशन्स में से सिरफ 36 लोग जो है वो समी फाइनल पहुंचे और हम उसमें से एक है बहुत ही आदा खुश्य की बाद इ एक रिक्वेस्ट है कि आपका आशिरवाद हमें वोटिंग के तौल पर चाहिए ताकि ये ग्रूप जो एक ख्वाब लेकर चला है आज सिरफ समी फाइनल नहीं हम लोग फिनाने जीते हैं अपने बरोडा का नाम उचा करें इसके लिए हम आप से धरखास करते हैं हम सब मिल कर आप से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें ज्ञादा-ज़ादा वोट करें एक लेडी ने जो एक सपना देखा है एक ग्रहीनी ने जो सपना देखा है उस सपने को पूरा करने में आप लोग हमारी मदद कीजे हमें सपोर्ट कीजे सुरांजली मुसिक अकैडमी इंडियास इन गुरुहिणियों ने अपनी काईकी से जजिस और दर्शकों दोनों का मन जीत लिया है और साथ ही हमारे बड़ोता का नाम रोशन किया है बड़ोतार संसकारी नगरी के इस ग्रूप को हमारे सांसच श्री रंजन बेनभट और आदन्ड या मेर श्री जीकी सा बेनशेट ने देर सारी सुपकामनाय दी थी बड़ोतार संसकारी नगरी चे बड़ोतार ना लुको हमेशा जुदी-जुदी एक्टिविटी मा पोलते भाग लेता हुँछे बड़ोत्रा नी अमारी गुरूँहिनी बेनो श्रण जली म्युजिक एकैडमी मा गुरूहिनी बेनो एक्ट इंडियास गोड टेलेंट मा पाटीशिपेशन कर्युछे आजे मिडियाना माध्यम थी मारी बड़ोत्रानी बेनो जी गुरूहिनी बेनो छे जहेंबने पोतानू टेलेंट म्यूजीक गीत गाई ने टेलेंट यह्णू बता भी छे। अवे नव तारिके जहरे इंडिया गोट्स टेलेंट नी स्बरदा सेमी फाइनल नी थवा जही रईचे त्यारे। मारा गुजरात नी बेनो, मारा गुजरात ना तमाम लोकू, मारा गुजरात ना युवावर्क औने मारी वडोद्रानी सस्कारी नगरी ना तमाम लोकू, जहरे वडोद्रानी गुरुहेनी एक गुजरात ने औने एक वडोद्राने गवरोवपावा जही रहा होई त्यारे। हुँ मरा मीडिया ना माध्यम थी दरेक लोकों ने विननती करूँ छू के आपने सव नव तारीके कलर्स चेनल पर इंडियाज गोट टेलेंट जे सीरियल आविरें छे एमा अमारी वडोद्रानी जे ग्रुहेणी बेनों छे स्वरान जली मुजिकल संस्था छे एमना द्वारा आ एमनू टेलेंट कौशल्य बतावा माँ शे एमने खूब शारू संगीत पिरस्यू छे तो आव आपने बदा जुबेगा थाईने आपनी गुजरातनी घवरव वन् दोग्तर बाबा साहिब आमबेड करके 62 फे परिनिर्वान दिन पर पड़ोदार शेहर में स्थित उनकी प्रतिमा को श्रधान जली अरपन की गई आज आजादी के 37 सालों के बाद कुजरात की करमचारी गुलामी का एहसास कर रहे है गुजरात सरकार द्वारा रोजगारी नहीं दी जाती है जिससे गरीब और मध्यम वर्ग के युवाओ की बेरोजगारी की संक्या में बढ़ावा हो रहा है कॉंट्राक प्रथा की वज़े से लाखो करमचारी का सुसर्ण हो रहा है अज समान हक समान वेतन प्रथातो जैसे नाबूध ही हो चुकी है बर्दी महिंगाई की वज़े से लोगों का गुजरान नहीं चल पा रहा है जिस स्याज सामाजी कारेकर ने अपनी वेधना व्यक्त करता आविदन बाबे साहिब के चर्णों में अरपन कर उन्हें स्रधान जली दी थी बाबा साहिब आमेटकर का पासटपा परिनिर्वार तीन है तो इस दीन पर हम स्रधान जली अरपित करते हुए हमारी वेधना दोक्टर बाबा साहिब आमेटकर की समक्ष प्रस्तुत करने के लिए आये हैं और हमने दोक्टर बाबा साहिब के चर्णों में एक आविदन बत्रा रखा है ये हमारी रेदना है कि डॉक्टर बाबा सहीब आप इस देश में वापिस आई हमें आपकी बहुत जरूरते सविधान में आपने हमें समान काम समान वितन का अधिकार दिया लेकिन ये गुजरास सरकार है जो सविधान का बालत नहीं कर रही है गुजरास राचे के अंदर ला समान वितन क्योंकि मेहकाई बहुत बढ़ गई है इन मेहकाई में ये युवाओं का गर्व जारत नहीं चलता है बच्चों कोछी पढ़ाई नहीं देते हैं इसलिए हमारी बिंटी है गुजरास सरकार से कि कॉंट्राक सिस्टम और सिस्टम प्रता बंद करे और लाखों करम आज बुलंद करेंगे और बहुत बड़ा जंग चेड़ेगे और आज़ादी की लड़ाई दुबारा लड़ेंगे क्योंकि भारत की त्यास में आज़ादी मिली है लेकिन आज़ादी उन लोगों को मिली है सोशन करने की आज़ादी आप लोगों को मिली है हमें कॉंट्रा पुलिस ने पाच जितने चोरी के अपरादों में शामिल सिकलीगर गैंके जसिविर सिंग को पकड़ा बड़ोधा शहर के निईसमा रोड विस्तार में श्टित MGM स्कूल के द्ह़ारा अठाईस वे इंटर स्कूल साइंस क्विस प्रोग्राम का अउजिन किया गया था मार ग्रेगोरियस मेमोरियल स्कूल साल 1991 से साइन्स क्विस का आयोजन करता आया है साइन्स क्विस सुरू करने का संपुन श्रे फादर एमेज जोन को जाता है इस कारेकरम का मुख्य उतिश्य चातरों में विग्नान के प्रती रुची बढ़ाने और विग्नानिक अभीगम का विकास करना है इस कारेकरम में 24 शालाओं ने हिस्सा लिया था साइन्स क्विस जुनियर सेक्षन और सिनियर सेक्षन ऐसे दो हिस्सों में की गई थी पिछले 27 साल से MGM स्कूल द्वारा आयोजित की जाती इस साइन्स क्विस का संचलन मास्टर डॉक्टर रख्तिन मुखर जी ने किया था इस कारेकरम में मुख्य अतीती के तौर पर MS University Technology विभाग के दीन श्री अरुन प्रताप उपस्थित रहे थे . It's conducting, Inter School Science Skills in CC Metha Auditorium, MS University. This is the 28th edition of Science Skills we are conducting in this auditorium and this time the Chief Guest is Dr. Arun Pratap, Dean Faculty of Technology Department of MS University and this year more than 25 schools बड़ोधार शहर प्रताब नगर रिल्वे स्टेशन पर रिल्वे विभाग के द्वारा मॉक्ट्रेल का आयोजन किया गया था दो ट्रेन के बीच होने वाले अकस्मात की समय मुसाफिरों को किस तरह से बचाया जाए और इस दुर घटना से लोगों की जान कैसे बचाई जाए इस विशय पर यह मौक्ट्रिल आयोजन की गई थी इस आयोजन में पुलिस तंत्र अधिकारी एम रिल्वे स्टाप मुझूद रहा था आज 6 रिसंबल मश्चिन बेल्वे की बज़रफंडल ने एकसिजेट सिमिलेशन के लिए इजास्टर मैनेजमेंट का एक मौक्ट्रिल किया जिसमें कंबाइन टीप ले की और टीर्फ की आर्मे की और जी आर्पी की कंबाइन टीप इंट्रियर दस बज़े हमने मौक्ट्रि एक सिम्मेलेशन एकसाइस है कि वमारे लोगों में किनी चालव ठता है और हम इतनी जल्दी हमारा हमारा रिस्पंस होता है और हम संधीर के विन लाइट बचा सकते हैं तो हमारे टीम में अच्छों को दरसे लाज किया आपा जो कि टीर्म के 60 Battalion जारोड टीम आई थी जिसमें में नाली सोगते हैं आर्बी के टीम आई थी मुझा पुरा से जिसमें अचिसमें अचिसमें थे जिरो एट अबिलेंस आई थी तो हमारे अर्पिया थी आपकिया थी यह प्रफिय एट जिसमें पुर्पी के साथ धर कोडिरेटर रही थी जिसमें शिरो एटिकल कीम ने नहीं कि स्पैष्टरण आइञा है और जो हमारे सिंगलिंग और प्ली कुम्यॉनिकेशिन के बिसर्ट के ज़री है कम्मुनिकेशन भी अस्ताविट किया है और इसमा देखा होगा इतने हमारे पास इक्विपमेंट है जो वोल्ड कटर्स हैं तो हमारे पास लोगी इनको जिल्दे जल्दे निकालने का प्यास कि लबने किया और इस मॉखेट के दौरान आप देखा होगा किस तरीके से स्ट्चर का इस्तमाल किया गया किस तरीके से लोगों को बाहर निकाला गया इन सम्में हमारे इठाद निकाला कि नहीं होती है कि इतने जल्दे से जल्दे लोगों प्रक्षा प्रक्षा पाहर निकाले कोई और उनको उस प्रक्षा बदान करते हों जिनको जो प्रीवेस एंजूरी हुई है इसलिए वन जिरो गेट एट एपुलेंस का भी हम दोगों ने शामिल किया था है और जहां जो पुदल हॉस्पिटल्स हैं उनको भी खबर की जाती है हमारे पड़ोगा डिविजन मंडल में जो पर्टॉल आफिस है सबसे पहले इंफर्मेशन को हम जो पर इजास्टर की वहां से हमारा एक्सिडेंट रिलीफ एडिकल बैर और के आरटी और एक्सिडेंट रिलीफ ग्रेंज जो है यह दो निकलती है जो हमनों ने यह कोशिश की है कि जो नोगों ने टाइम दिया हुआ है जो मुटो निकलने के लिए अपने अपने आपकारिस्ताथ से और सभी में टेल रहे हैं और किसी को यह पहला चार्ण है जो निकलत है कि अफोड़ी इससे कमया रहे है कि आम एक्सिश को जो एक्सपरियंस हमारा आज का रहा है इसको हम भी टेमे मिलके शेयर करें सबी टेमे मिलके यह भी नॉट Measure कि जहाँ जाबा लग लगा तो जहाँ कम धुश खमया हिए रही होगी अगली बार से हम चाहेंगे कि ये साथ में ट्रेनिंग करें ताकि जॉइन्ट ऑपरेशन अगर कभी किसी भी तरह का हाथसा होता है तो ये जॉइन्ट ऑपरेशन जद्दे से जद्दे लोगों तो बचाने के लिए मदद को होता है बड़ोदान नागरिक संरक्षंग दल के 56 विस्थापना दिन के अउसर पर भरती मिले का आयूजन किया गया था समाज की सेवा और समाज के लिए सेवा भावी होने के लिए भरती फॉर्म भरवाए गए कुद्रती आफ़तों के सामने डटकर सामना एवं समाज सीवा करना यही मुख्य उदेशिय से यह कदल कार्य कर रहा है करीबन 50 लोगों ने फॉर्म बरकर समाज के लिए सीवा करने ही तो एक कदम आगे बढ़ाया था जिसमें डिवीजन वार्डन व्योमेश व्यास जी, डेप्यूटी डिवीजन वार्डन संजे जूशी, काजल पेंटर, मुम्तास खान, यतिन दवे, सैयद बापू, जिदनिश जूशी और और भी कई लोग उपस्थित रहे थे 6 दिसमबर होमगार्ड दिन के तहट, बड़ोदा शहर में मार्चफास्ट आयोजित की गई थी 6 दिसमबर को हर साल होमगार्ड दिन मनाया जाता है, जिसके तहट बड़ोदा शहर में मार्चफास्ट का आयोजिन किया गया था यह रेली शहर के कई विस्तारों में घुमी थी जिसमें करीबन तीन सो चार सो हूमगाड और अधिकारे सामिल हुए थे इस रेली का समापन पस्चिम रेलवे ग्राउन में किया गया था इस आउसर पर पदवृद्धी किये गए हूमगाड का भी सन्मान किया गया था आजे चट्धी डिजमबर 59 ना रोज गुजदात राजर मां हूंगाड डिएस हूंगाड देनि स्थातना कारह मां आवि थी 30 डिजमबर थी दर वरसे हूंगार डिएस तरिके औज़वां मां आवे थे बड़ोधा शहर के आजवाच वकड़ी विस्तार में दबान शाका अधिकारी की चेताउनी के बाउजुद। फिर से दबान का सिलसिला नजर आया छे मईने पहले आजवाच वकड़ी विस्तार में दबान शाका के द्वारा बाथा रूप सारे दबान हटा दिये गए थे और साथ ही उस रास्ते पर वापिस दबान नहीं करने की चेताउनी भी दी गई थी उसके बाउजुद फिर से लारी धारकों ने वहाँ पर जमावट शुरू की है चे मईने बाद फिर से वही सिलसिला शुरू हो गया है लारी धारकों के द्वारा विशय पर बात करने पर उन्होंने स्थानिक सरपंच पर आरोप लगाते होए उनकी निकरानी में यह सिलसिला फिर से शुरू करने की बात को सामने रखा था तक बाद शुरू हो गया है आपिनए सार्का शा में रजवात करी सो मैं देंदेख काल यह संघकी आपने पैसा उग्राज पर नहीं क्योंस कि आपने इसकों यह सकानी के इस तरह से पूस्ट पैसे पूस्ट पर खेल तो पर पोटा सों रही है सब्सक्राइब कर दो एमने रोजी रोटी कमाई लिवाद है अमने जग्या छे एन तमें जो तमाई जग्या जग्या अम उबरागत है जग्या जरूरी जग्या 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 आईचे अहिने पैसा दंडो खड़ी लिवाद है अन्य। दॉक्तर बाबा साहिब आमिर करके निर्वान दिन के अउसर पर कर्जन गाउं के आगेवानों के ध्वारा कलेक्टर को आवेदन पत्रत दिया गया आज कर्जन गाउं के आगेवानों के ध्वारा गुजराचर का रहस्तक चलती सभी कजेरी, सचीवाले और पुलिस थाने में बाबा साहिब की छबी रखने का हुकम फर्माने की मांग की गई है साथी प्राथमिक और माध्यमिक अप्यासकरम में बाबा साहिब पर पाठ्यांश करने की भी मांग की गई, इवं कर्जन तालुका में आम्बेर कर भवन बनाने की मांग के साथ कलेक्टर को आवेदन पत्रत दिया गया राजपिपला शहर में मोबाइल कमपनी की लापरवाही से पानी की लाइन लिकेज होने से पानी की बड़ी समस्या खड़ी हुई है राजपिपला शहर में पानी की समस्या कभी नहीं होती है लेकिन मॉबाइल कमपनी द्वारा शहर में अंडरग्राउन केबल डालने का काम शुरूर किया गया जिसके लिए कमपनी की गाड़ी मशिन लेकर रास्तों पर खुदाई करती है इस काम के लिए पालिका की मंजूरी भी नहीं मांगी गई है पालिका की मंजूरी के बिना ही खुदाई करने की वज़े से पानी की लाइन लिख हुई थी जिसके तहट चीफ ऑफिसर अमित पंडिया को लोगों के द्वारा दर्खवास की गई है प्राइवेट टेलीकॉम कंपणी द्वारा पोतानो वायर पसार करवानी कामगीरी नगरपालिकानी मंजूरी सिवाई चालू करेला देधर में अमारी पाइपलाईन तोडी नाखी शे नगरपालिकाना ध्यान आवता नगरपालिकाय ताकिदे अक्षन लई नगरपालिकाय जब्त करेल छे अन्हाल रिपेरिंग नी कारियवाई नगरपालिकादर युद्ना दूर ने चालू शे एटले वेली तके नागरिकोन पाणी पुरुववथ पुरुवथ है जे वामारा प्रयत नो शे अन्ने ए पाणी पुरुवथ है नथिया प्योदर मे अपने सीमेंट यानों संदोगरिश उतारे ने थोडूक सुका वानों समय अपपो पड़े शे एटले काल्थी पुरुवथ ही जा शे एहमदाबाद साहीबाग राणी पुलिस विभाग में एसाई के तोर पर फर्जनेबाते पुलिस कर्मी की मौत पर उन्हें अपने वतन प्रातीज में सन्मान के साथ लाया गया उनकी मौत से परिवार जनों में शौक चा गया था अंतिम विधी से पहले साबर काठा जिला पुलिस दंत्र के द्वारा उन्हें गार्ड ओफ ओनर से सन्मानित कर सलामी दी गई थी जुनागट वंथली के पास जमीन में डटा हुआ विस्पोक पदार्थ बरामध हुआ शापूर ओवर ब्रीज के पास जमीन में गड़ी हुए डिटोनेटर के 21 केप मिली है डिटोनेटर केप जैसी विस्पोटक पदार्थ इतनी बड़ी मातरा में मिलने पर अफरा तफरी मची थी जबकि यह पदार्थ समय रहते पकड़े जाने पर बड़ी दुरगटना होने से टल गई है फिलहाल इस मामले को गंबेता से लेते हुए संपूर्ण मामले की जाच का जिम्मा सोजी को दिया गया है और विस्पोटक के तौर पर इस्तेमाल की जाने वाली डिटोनेटर के जमीन में गाडने वाले शक्स को खोजने की तजविच शुरू की गई है इसी के साथ ICB नियूज में आज इतना ही कल फिर से मुलाकात होगी कुछ नई खबरों के साथ जैहन झाल